Hello everyone, welcome to G Centric. So दोस्तों, आज हम एक महत्वपूर्ण मुद्दे पर चर्चा करने वाले हैं, डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स को किस तरीके से प्रिपेयर करना चाहिए for the GATE examination. So आज के सेशन में मैं बात करूंगा GATE Electronics के लिए, GATE इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग के लिए और GATE इंस्ट्रूमेंटेशन इंजीनियरिंग के लिए। हालांकि ये सब्जेक्ट कॉमन है चार स्ट्रीम्स में, कंप्यूटर साइंस में भी ये सब्जेक्ट कॉमन है, लेकिन आज हमारा जो मुद्दा है डिस्कशन का वो है इन तीन ब्रांचेस के बारे में, E C, E E and I N. So दोस्तों, आज के सेशन में हम इस सब्जेक्ट को किस तरीके से तैयार करना चाहिए, आपका क्या सीक्वेंस होना चाहिए इस सब्जेक्ट में टॉपिक्स का, और किस टॉपिक की क्या इंपॉर्टेंस है इन द ओवरऑल सेंस। यानी कि कोई टॉपिक, कुछ टॉपिक इस तरीके से होते हैं जिन पर डायरेक्ट क्वेश्चन आते हैं, कुछ टॉपिक्स ऐसे होते हैं जो एक तरीके से, अ, नींव का काम करते हैं। ओके, मतलब उन पर टॉपिक पर डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं आते हैं, बट अगर आप उन टॉपिक्स को प्रिपेयर नहीं करेंगे तो जो क्वेश्चन जिन टॉपिक्स पर आते हैं उन क्वेश्चंस को आप सॉल्व नहीं कर पाएंगे। कुछ ऐसे टॉपिक्स भी होते हैं और कुछ टॉपिक्स ऐसे मल्टी टैलेंटेड भी हैं जिन पर डायरेक्ट क्वेश्चन भी आते हैं और वो दूसरे टॉपिक्स में भी आपकी हेल्प करते हैं उनको समझने के लिए। सो, इन सभी तरीके की बात हम करेंगे, यानी कि क्या आपका तरीका होना चाहिए सब्जेक्ट को तैयार करने के लिए, क्या इसका मार्क्स वेटेज है तीनों स्ट्रीम्स में, E C, E E और I N में, और कौन-कौन से टॉपिक हैं जो इम्पॉर्टेंट ज़्यादा हैं। हालांकि देखिए GATE एग्जामिनेशन में, अ, जो हर एक टॉपिक है, जैसे जो सिलेबस में है, मैं समझता हूँ उन सभी टॉपिक्स को हमें तैयार करना चाहिए जिस सब्जेक्ट को हम प्रिपेयर कर रहे हैं उसके लिए, क्योंकि क्वेश्चंस थोड़ा बहुत समय के बाद वो चेंज कर देते हैं पैटर्न में, और उन टॉपिक से जिनसे कभी क्वेश्चन नहीं पूछे गए थे अभी तक, और कभी-कभार उन पर भी क्वेश्चंस पूछ लिए जाते हैं। तो एक जनरल सेंस में हम बात कर लेते हैं कि भाई सभी टॉपिक्स तैयार किए जाने चाहिए, लेकिन कुछ टॉपिक्स ऐसे भी होते हैं जो हर साल पेपर में आ रहे हैं। ओके, तो वो हर साल पेपर में आने वाले टॉपिक्स कौन से हैं जिनका हमें विशेष रूप से ध्यान रखना चाहिए तैयारी के दौरान। सो, इन सभी मुद्दों पर हम आज विश्लेषण करेंगे, चर्चा करेंगे। सो, दोस्तों, आज के डिस्कशन की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले इस सब्जेक्ट की इंपॉर्टेंस क्या है। So in the knowledge sense अगर हम बात करें या in the sense of application हम बात करें तो डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स है। सो ऑब्वियसली नाउ डेज जो लेटेस्ट डिवाइसेस बनाई जा रही हैं उनमें ज़्यादातर डिवाइसेस में डिजिटल प्रोसेसिंग को रखा जाता है। तो डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स सब्जेक्ट में हालांकि बहुत डीप में हम डिस्कशन इसका नहीं करते हैं, लेकिन बहुत ही बेसिक लेवल पर अगर हमारे फंडामेंटल्स क्लियर हैं तो इन अपकमिंग, अ, ईयर्स, जैसे मान लीजिए आप एम टेक करते हैं या पी एच डी करते हैं, तो वहाँ पर आपको अगर बेसिक नॉलेज इन डिवाइसेस की होगी, इन कंपोनेंट्स की होगी, तो वो कहीं ना कहीं आपको एक अंडरस्टैंडिंग में हेल्प करती है। एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर हम इसकी इंपॉर्टेंस को देखें तो for GATE ECE paper this subject is of about six to eight marks. Six to eight marks लगभग ये GATE इलेक्ट्रॉनिक्स में कवर करता है। हालांकि अगर हम मैं इंस्ट्रूमेंटेशन की बात करूं तो इंस्ट्रूमेंटेशन में भी ऑलमोस्ट यही वेटेज हम रख सकते हैं, सेवन टू एट रख सकते हैं जनरली, या, अ, लगभग चलो इतना मान सकते हैं, कोई बुराई नहीं है। ओके, सेवन टू एट मार्क्स लगभग इसमें माना जा सकता है for instrumentation GATE paper. Sometime मैं बोलता हूं कि GATE EC और GATE IN इन दोनों में ही इस सब्जेक्ट की लगभग सेम इंपॉर्टेंस है। GATE इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग की अगर हम बात करें, सो GATE इलेक्ट्रिकल में थोड़ा सा इसका वेटेज स्लाइटली लो है, यानी कि आप बोल सकते हैं लगभग, अ, फोर टू सिक्स मार्क्स ये कवर कर सकता है। देखिए, कई बार GATE EC में सिक्स मार्क्स से कम भी डिजिटल पूछा गया है और कई बार एट मार्क्स से ज़्यादा भी डिजिटल को पूछा गया है। यही सेम सिनेरियो GATE इंस्ट्रूमेंटेशन में भी है, GATE डबल ई में भी है। ये हम एनालाइज करते हैं on the basis of last five to ten years papers, किस तरीके का पैटर्न फॉलो किया जा रहा है, कौन-कौन से सब्जेक्ट से जनरली कितने क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। टेक्निकल सेक्शन में जो 85 मार्क्स का पेपर है इंक्लूडिंग इंजीनियरिंग मैथमेटिक्स, उसके अंदर स्ट्रिक्ट डिवीजन GATE पेपर में नहीं किया गया है, यानी कि जो 15 नंबर का जनरल एप्टीट्यूड पार्ट है उसके 15 मार्क्स फिक्स हैं। उसके अलावा जो 100 नंबर में से 85 मार्क्स जो बचे हुए हैं उन 85 मार्क्स में कोई हार्ड एंड फास्ट डिवीजन नहीं किया गया है। सब्जेक्ट वाइज हम एक अप्रॉक्सीमेशन के बेसिस पर चलते हैं और जनरली वो अप्रॉक्सीमेशन फॉलो भी होता है। मतलब ऐसा नहीं है कि हमने एक अंदाज़ा बना लिया और वो कई बार अप्लाई हो रहा है, कई बार नहीं हो रहा है। मोस्ट ऑफ द टाइम वही पैटर्न, वही फॉर्मेट GATE एग्जामिनेशन में फॉलो होता जाता है। ओके, तो ये हो गया इसका examination wise important for the GATE examination point of view, for the GATE paper point of view. अब बात करते हैं इस सब्जेक्ट को प्रिपेयर करने से पहले हमें कौन सा सब्जेक्ट है जिसे प्रिपेयर करना जरूरी है। मतलब कहीं ऐसा तो नहीं है कि डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स सब्जेक्ट को स्टार्ट करने से पहले किसी एक स्पेसिफिक सब्जेक्ट की नॉलेज होना चाहिए। तो ये हमारा अगला डिस्कशन है, प्री रिक्वेसाइट नॉलेज क्या है for the digital electronics. So बोल्ड लेटर्स में मैं आपको बता दूं, इस सब्जेक्ट को आप as a very first subject start कर सकते हैं। सबसे अच्छी बात यही है इस सब्जेक्ट की। एक तो बहुत लॉजिक पर बेस्ड है तो इसे इंटरेस्टिंग बोल सकते हैं, क्योंकि जहां लॉजिक्स होते हैं वहां थोड़ा सा मज़ा भी आता है और बेसिक मैथमेटिक्स इन्वॉल्व है। कई बार क्या होता है, लॉजिक तो होता है लेकिन मैथमेटिक्स बहुत कॉम्प्लेक्स होता है, तो उस लॉजिक को उस कॉम्प्लेक्स मैथमेटिक्स की वजह से समझना उतना आसान नहीं होता। लेकिन इस सब्जेक्ट में हमारे GATE एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें या बीई बीटेक लेवल पर अगर हम इस सब्जेक्ट की जितना कवरेज किया जाता है उस लेवल पर अगर हम देखें तो ये सब्जेक्ट एक तो लॉजिक पर बेस्ड है, दूसरा इसका बेसिक मैथमेटिक्स इसमें यूज होगा, बहुत ही basic calculations in the sense of variables a, a bar plus B something, इस तरीके का, का जो फॉर्मेट है उसको सॉल्व करना, ओके, लॉजिक सर्किट को एक्सप्रेशन से इंप्लीमेंट करना। तो कुल मिला के आप अगर इसे as a very first subject of your grade GATE preparation करते हैं तो इसमें कोई दो राय नहीं हो, होगी कि आपको GATE प्रिपरेशन में इंटरेस्ट आना शुरू हो जाएगा। यानी कि एक तो स्कोरिंग हो गया, चार पाँच नंबर एटलीस्ट इसके हम मान सकते हैं। एक सेफ जोन की मैं बात करूं, चाहे EC हो, चाहे EE हो, चाहे IN हो, पाँच छः नंबर तो हर साल ये कवर करता ही है। तो वो फाइव टू सिक्स मार्क्स आपके एक तो सॉलिड हो गए, मतलब 99% आपका इस सब्जेक्ट का क्वेश्चन सही होने वाला है पेपर में। ओके, सिर्फ एक परसेंट चांस है कि आप गलत कर दें क्वेश्चन को या आपसे बने नहीं वो, अगर आपने सब्जेक्ट को पढ़ लिया है तो स्कोरिंग हो गया। दूसरा इंटरेस्टिंग है, आसान भी है एक तरीके से देखें तो। तो हम इसको as a very first subject start कर सकते हैं। तो अगर आप सेकेंड ईयर में हैं तब भी इस सब्जेक्ट को as a very first subject आप शुरू कर सकते हैं। ओके, कोई भी बहुत ज़्यादा स्पेशल किसी दूसरे सब्जेक्ट की नॉलेज, किसी भी दूसरे इंजीनियरिंग सब्जेक्ट की नॉलेज इसमें कोई बहुत हैवी लेवल पर रिक्वायर्ड नहीं होती है। ओके, G सेंट्रिक पर आप अगर अटेंड करते हैं डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स को, तो मैंने वहाँ पर उसको टीच किया हुआ है। तो जहाँ भी जैसे मान लीजिए कई बार, अ, ट्रांजिस्टर्स का वहाँ पर यूज होता है, बहुत ही बेसिक लेवल पर ट्रांजिस्टर यूज होता है, सैचुरेशन लेवल पर, अ, रीजन में ट्रांजिस्टर ऑपरेट हो रहा है या कट ऑफ में ऑपरेट हो रहा है। सम टाइम डायोड यूज होता है तो diode forward wise reverse wise में ऑपरेट हो रहा है। तो जितना हमको वहां पर रिक्वायर्ड होता है उतना मैंने साइड में डिस्कशन किया हुआ है। मतलब आप उसको एज अ जस्ट रट्टा भी मार लेंगे उतनी देर के लिए, जब आप इस सब्जेक्ट को पूरी तरह पढ़ेंगे एनालॉग को, तो वहां पर ट्रांजिस्टर, डायोड, इन सभी के कॉन्सेप्ट आपके क्लियर हो जाएंगे। ओके, लेकिन उस पॉइंट ऑफ टाइम पर जहां पर हमें इसकी जरूरत पड़ती है उस समय पर अगर हम थोड़ा सा इसको एट द सेम टाइम मैंने डिस्कशन किया हुआ है साइड में, तो उसी डिस्कशन को समझ लें तो पूरे सब्जेक्ट को हम आसानी से समझ सकते हैं। ओके, तो आप इसे दोस्तों एक पहले सब्जेक्ट के तौर पर, यानी कि आप चाहें तो अपने GATE प्रिपरेशन की एक आगाज इस सब्जेक्ट के साथ आप कर सकते हैं। स्कोरिंग, इंटरेस्टिंग, इजी, ओके, सारी अच्छी बातें हैं, लॉजिक पर बेस्ड है तो मज़ेदार भी है। ओके, तो प्री रिक्वेस्टेड में मैं बहुत स्पेसिफिकली नहीं बोलना चाहूँगा कि कोई भी आपको स्पेशल टॉपिक या बहुत ज़्यादा कुछ अलग से आप पढ़ के इसमें आएँ फिर आप इस सब्जेक्ट को अटेंड करें। मैं आपको ऑलरेडी बता रहा हूं कि डायोड ट्रांजिस्टर बहुत कम लेवल पर इसमें इन्वॉल्व होते हैं, जितने इन्वॉल्व होते हैं उतना डिस्कशन साथ में कर लिया जाता है। ओके, तो आपको उसको अलग से भी पढ़ के आने की कोई और बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ओके, तो ये हो गया आपका क्या आपको पहले से इसके लिए पढ़ना चाहिए, ये हमने बात समझ ली है। चलिए अब कुछ और बात हम करते हैं, जैसे कि अगर मैं आपसे बात करूं कि इस सब्जेक्ट के अंदर कौन-कौन से टॉपिक्स ऐसे हैं जो इंपॉर्टेंट हैं। अब ये थोड़ा सा ना, अ, मतलब मुश्किल होता है बताना कौन-कौन से टॉपिक इंपॉर्टेंट है, but let me tell you the very first topic जहां से ये सब्जेक्ट स्टार्ट होता है वो है, अ, minimization of logical expression. Okay, minimization of logical expression. तो दोस्तों मैं कहना चाहूंगा ये टॉपिक इंपॉर्टेंट है। इसके अंदर हम दो मेथड्स पढ़ते हैं, एक है बुलियन अलजेब्रा, दूसरा है कार्नो मैप, के मैप। इन दो मेथड्स में से किसी एक न एक पर जनरली, चाहे वो EC हो, चाहे वो IN हो, चाहे वो डबल ई हो, एक क्वेश्चन फ्रेम होने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। मतलब आप समझ लीजिए हर साल एक क्वेश्चन इन इस हेडिंग पर आता ही है, चाहे वो बुलियन अलजेब्रा से मिनिमाइजेशन करा लेते हैं या वो के मैप से करा लेते हैं। तो ये वो टॉपिक है जो बहुत इंपॉर्टेंट है। और इंटरेस्टिंग बात यह है कि सब्जेक्ट की शुरुआत भी इसी टॉपिक के साथ होती है। जब आप सब्जेक्ट को वहां पर अटेंड करेंगे तो आप रियलाइज करेंगे ये वेरी फर्स्ट टॉपिक के तौर पर वहां पर मैंने इसको स्टार्ट किया है। अब बाकी सब्जेक्ट की अगर, अ, टॉपिक्स की अगर हम बात करें तो ये वेरी फर्स्ट टॉपिक हो गया। अब दूसरा टॉपिक गाइस उसमें आता है, that is called logic gates. Logic gates. So digital electronics में कोई भी आपको सर्किट बनाना हो, चाहे वो कॉम्बिनेशनल सर्किट हो या वो सीक्वेंशियल सर्किट हो, उसको इंप्लीमेंटेशन करने के लिए जो बिल्डिंग ब्लॉक होगा, मतलब जो यूनिट लगेगी, जैसे ह्यूमन बॉडी है that is made of cells, okay, बहुत सारे सेल से मिलके बना हुआ है, तो सेल क्या है, उसकी एक यूनिट है, ओके। इसी तरीके से एक डिजिटल सर्किट की यूनिट है ट्रांजिस्टर, ओके, या डायोड से बना है तो डायोड, और वो ट्रांजिस्टर जब कंबाइंड होते हैं तो बनते हैं लॉजिक गेट्स। तो ऑब्वियस है कि लॉजिक गेट्स के बिना किसी भी लॉजिक सर्किट को या डिजिटल सर्किट को इंप्लीमेंट करना एक अलग कॉन्सेप्ट हो गया, बट डिजिटल सर्किट्स को इंप्लीमेंट करने के लिए हम लॉजिक गेट्स को यूज करते ही हैं। तो ये टॉपिक वो है जिस पर डायरेक्ट क्वेश्चन भी आते हैं, बहुत फ्रिक्वेंट नहीं आते बट इस पर डायरेक्ट क्वेश्चन भी फ्रेम होते हैं। आप समझ लीजिए तीन साल में एक साल इस पर क्वेश्चन आ सकता है, ओके। लेकिन बिना इस टॉपिक को समझे बाकी के बचे हुए टॉपिक्स को आप इतनी आसानी से नहीं समझ सकते। फिर नंबर सिस्टम्स आ गया। नंबर सिस्टम भी बिल्कुल इसी तरीके का टॉपिक है कि एक पूरे सब्जेक्ट की फीलिंग को जनरेट करता है। हालांकि बेसिक नंबर सिस्टम्स के बारे में सभी को आइडिया होता है कन्वर्जेंस का, तो वो बहुत कोई हैवी टॉपिक नहीं है, बट आपको वो टॉपिक आना चाहिए for complete feeling of the digital electronics, okay. फिर उसके बाद दोस्तों आता है कॉम्बिनेशनल सर्किट। तो कॉम्बिनेशनल सर्किट के अंदर एक स्पेशल टॉपिक की मैं बात करूं जो बहुत इंपॉर्टेंट है, वो है मल्टीप्लेक्सर। मैं सिर्फ यहां पर वो टॉपिक लिख रहा हूं जो इंपॉर्टेंट है, multiplexer, that is very important topic. Combinational circuit में किसी को अगर एक ही टॉपिक पढ़ के जाना हो, बहुत भाग दौड़ में हो कोई, तो मल्टीप्लेक्सर पढ़ ले, ओके। दूसरा कोई टॉपिक, अच्छा मैं तो दो टॉपिक पढ़ सकता हूं बस, इतनी से ज़्यादा मेरे को गुंजाइश नहीं है। तो दूसरा टॉपिक आप पढ़ सकते हैं अरिथमेटिक सर्किट। अरिथमेटिक सर्किट जिसके अंदर आते हैं दोस्तों half adder, full adder, half subtractor, full subtractor, serial adder, parallel adder, look ahead carry, generator adder. तो ये दूसरा इंपॉर्टेंट टॉपिक है जिस पर गेट एग्जामिनेशन में क्वेश्चन फ्रेम होते हैं। मतलब गेट पेपर के कॉम्बिनेशनल सर्किट के दो फेवरेट टॉपिक्स हैं, अरिथमेटिक सर्किट जो कि वेरी फर्स्ट टॉपिक होगा कॉम्बिनेशनल सर्किट जब स्टार्ट होगा तो यहीं से मैं शुरुआत करता हूं उसकी, अरिथमेटिक सर्किट से, ओके। दूसरा टॉपिक है मल्टीप्लेक्सर। देशवासियों, डीमल्टीप्लेक्सर, डिकोडर, एनकोडर, इन सबको भी आपको पढ़ना है, लेकिन सिर्फ मैं यहां पर क्या बात कर रहा हूं, इंपॉर्टेंट टॉपिक कौन-कौन से हैं, कौन-कौन से टॉपिक ऐसे हैं जिनको पढ़ के अगर हम, एक होता है ना कि जब क्विक रिवीजन आपको करना हो तो कौन-कौन से टॉपिक्स को बहुत अच्छी तरीके से आप क्विक रिवीजन में भी अच्छी तरीके से रिवाइज कर लें, तो वो ये वाले टॉपिक्स हैं। जब आप क्विकली रिवाइज कर रहे हो सब्जेक्ट को, तब भी इन टॉपिक्स को थोड़ा सा समय देके आप रिवाइज करें, ओके। अब हम बात कर रहे हैं फोर्थ इंपॉर्टेंट टॉपिक की, जो कि आता है सीक्वेंशियल सर्किट से। वो है दोस्तों बिना किसी अपवाद के काउंटर्स।
डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स सब्जेक्ट का कोई वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक आपसे पूछ ले, कोई बोल दे कि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट बताओ, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट कोई टॉपिक क्या है, तो आप बोलेंगे वो काउंटर्स है। ओके, अब काउंटर की दुविधा दोस्तों ये है कि काउंटर को समझने के लिए आपको फ्लिप फ्लॉप आना चाहिए। ओके, सीक्वेंशियल सर्किट्स में तीन मेजर टॉपिक्स हैं। शुरुआत होती है फ्लिप फ्लॉप के साथ, दूसरा टॉपिक आता है रजिस्टर्स और तीसरा टॉपिक है काउंटर्स। फ्लिप फ्लॉप को समझेंगे क्योंकि फ्लिप फ्लॉप को कंबाइन करके कैस्केड करके बनाया जाता है काउंटर। तो अगर आपको फ्लिप फ्लॉप आता होगा तब उसके कैस्केड से बनी हुई लॉजिक सर्किट को हम समझ पाएंगे। तो काउंटर को समझने के लिए फ्लिप फ्लॉप को समझना जरूरी है, लेकिन डायरेक्ट क्वेश्चन फ्रेम होने की अगर मैं बात करूं तो वो क्वेश्चन चांसेस होते हैं काउंटर से फ्रेम होने के। ओके, इतनी बात हो गई। अब हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक है एडीसी डीएसी। एडीसी डीएसी में जो बेसिक डेफिनेशन है, बेसिक फॉर्मूलेज हैं, उन पर बेस्ड अगर आप रिसेंट, uh, फ्यू ईयर्स के पेपर्स को एनालाइज करते हैं तो उन पर बेस्ड क्वेश्चन आजकल आने लग गए हैं। जैसे मान लीजिए कोई भी एक एनालॉग वोल्टेज आपको दे दिया गया और एक particular, uh, analog to digital converter से उसको पास कराया, तो कितना डिजिटल इक्विवेलेंट जनरेट होगा, ये क्वेश्चन पूछ लेते हैं। इसका रिजोल्यूशन ये है, आप बताइए कितना आउटपुट जनरेट होगा। ओके, इतने बिट का है तो कितने नंबर ऑफ, uh, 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 कित-, कितने पॉसिबल, uh, मैक्सिमम रेंज तक के, uh, एनालॉग डेटा को ये कन्वर्ट कर सकता है। या डिजिटल टू एनालॉग कन्वर्टर है तो आपको बोला गया कि भाई 5 बिट का ये है तो इसका आउटपुट रेंज कितना होगा अगर हम रिजोल्यूशन को ये रखते हैं। तो इस तरीके के क्वेश्चन, हालांकि ये बहुत ही, अ, बेसिक टॉपिक है, फंडामेंटल टॉपिक है, लेकिन इस तरीके के क्वेश्चन आप देखें तो पेपर्स में आपको आजकल फ्रेम होना शुरू हो गए, मिल जाएंगे आपको ये क्वेश्चन। तो गाइज ये हो गए इसके इंपॉर्टेंट टॉपिक्स जिन्हें मस्ट बी प्रिपेयर्ड। ओके, आपको इनको रिवीजन भी करना है, सही तरीके से इन सब्जेक्ट पर कमांड कर, इन टॉपिक्स पर कमांड करनी है डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स में अपने स्कोर को मैक्सिमाइज करने के लिए। ओके, तो ये हो गए हमारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की बात। डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स को आप प्रिपेयर कर सकते हैं G Centrick App से। गूगल प्ले स्टोर पर जाइएगा और G-Centrick App वहाँ से आप डाउनलोड करें। तो जैसा मैंने यहाँ पर इंटरफेस इसका खुला हुआ है, तो आप ये फोटो लगी हुई है मेरी। सो प्राइस वाइज अगर देखें सो आपको जस्ट थ्री फोर्टी नाइन रुपीज़ पे करने हैं। बहुत ही कम अमाउंट में ये कोर्स अवेलेबल है और इसका मतलब बिल्कुल भी ये नहीं है कि क्वालिटी वाइज कॉम्प्रोमाइज़ किया गया होगा या कहीं ना कहीं, अ, सिलेबस में कटिंग होगी। आप लेटेस्ट सिलेबस को सामने रखकर इसका वेरी फर्स्ट लेक्चर आप अटेंड करें, आप रियलाइज़ करेंगे कि सभी टॉपिक्स का मैंने जिक्र किया है इंट्रोडक्शन में और उन सभी टॉपिक्स को वन बाय वन जितना जिसकी इंपॉर्टेंस है या जितना जो सिलेबस के अकॉर्डिंग हमें जानना चाहिए उतना मैंने डिस्कस किया है। ज़बरदस्ती सब्जेक्ट को खींचने की कोशिश नहीं की गई है और अननेसेसरली चीज़ों को कंप्रेस भी नहीं किया गया है, यानी कि जिसका जितना वेटेज है या जिसका जितना रिक्वायरमेंट है हमारे GATE सिलेबस के हिसाब से, चाहे वो इलेक्ट्रॉनिक्स ब्रांच की मैं बात करूँ या इलेक्ट्रिकल ब्रांच की बात करूँ या इंस्ट्रूमेंटेशन ब्रांच की बात करूँ, इन तीनों में क्या सिलेबस है इसकी हमने शुरुआत में चर्चा की है। और उसके बाद एक एक करके जो टॉपिक जिस ब्रांच के लिए इंपॉर्टेंट है उसको मैंने मेंशन भी किया है एट that moment, और शुरुआत से भी आपको एक प्रॉपर वहाँ पर प्लानिंग करने के हिसाब से आप आसानी से समझ जाएँ कि किस तरीके से आपको पढ़ना है। इस सब बातों की चर्चा पहले ही लेक्चर से आपको मिल जाएगी। ओके, तो एक बार कोर्स कंटेंट को देख लेते हैं। Fee wise it's very much affordable fee structure. Okay, so थोड़ा सा कोर्स कंटेंट की तरफ चलते हैं। वीडियो सीरीज में आप देख पा रहे हैं 122 वीडियोस में ये कवर हुआ है। देखिए वीडियोस में 122 आपको थोड़ा सुनने में हो सकता लग रहा हो कि लार्ज नंबर ऑफ वीडियोस में इसको पढ़ाया गया। वीडियोस का जो ड्यूरेशन है वो इस तरीके से रखा गया है कि आप अपने कन्वीनियंस से, जैसे मान लीजिए कई बार हम कॉलेज से फ्री होते हैं और हमारे पास सिर्फ एक घंटे का ही टाइम है या आधा घंटे का ही टाइम है, तो उस आधा घंटे में आप एक वीडियो को कवर कर सकते हैं। अगर आपके पास एक या डेढ़ घंटे का टाइम है तो आप दो या तीन लेक्चर्स को भी देख सकते हैं। तो इस तरीके से सभी लेक्चर्स को प्लान किया गया है कि एक लेक्चर लगभग 25 मिनट, 20 मिनट, 25 मिनट से लेकर 35 मिनट तक जनरली इसमें किए गए हैं। तो लेक्चर वाइज जो सब्जेक्ट का डिवीज़न है वो इस तरीके से किया है कि आप अपने रूटीन से थोड़ा-थोड़ा समय निकाल कर, बहुत ज़्यादा आपको प्रेशर भी नहीं आएगा और आप एक-एक करके सभी लेक्चर्स को देखते जाएं और चीज़ें धीरे-धीरे कंप्लीट होती जाएंगी। ओके, तो इस तरीके से इसको डिज़ाइन किया है। दूसरा, थोड़ा सा कंटेंट की अगर मैं बात कर लूँ, वेरी फर्स्ट चैप्टर जहाँ से स्टार्ट होता है discussion, Boolean algebra, minimization of logical expression. ये चैप्टर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है गाइस। मतलब ये चैप्टर से हर साल लगभग हम एक क्वेश्चन मान सकते हैं कि GATE पेपर में पूछा जाता है, चाहे आप EC से हो, चाहे IN से हो, चाहे डबल ई से हो। सबसे पहले आपको देखना है लेक्चर जीरो वन, जिसमें आपकी ब्रांच के अकॉर्डिंग मैंने सिलेबस डिस्कस किया है। जैसे अगर आपकी EC ब्रांच है तो आपको कौन-कौन से चैप्टर्स पढ़ने हैं, इन सब की बातें मैंने की। अगर आपके IN है तो क्या पढ़ना है, डबल ई है तो क्या पढ़ना है, और किस टॉपिक को कितना तवज्जो देना है। यानी कि हिस्टोरिकल तौर पर अगर हम देखें GATE के प्रीवियस ईयर्स पेपर्स के बेसिस पर कौन सा टॉपिक कितना पढ़ा जाना चाहिए, इन सब बातों की चर्चा मैंने की है लेक्चर जीरो वन में। तो आप ये देखेंगे तो यहाँ से आपको पूरा <clears throat> सब्जेक्ट का जो मैपिंग है, एक हवाई दौरा आपका हो जाएगा सब्जेक्ट का, और वहाँ से आप धीरे-धीरे अपने जर्नी को स्टार्ट कर सकते हैं। तो वेरी फर्स्ट चैप्टर में आएगा मिनिमाइजेशन ऑफ लॉजिकल एक्सप्रेशन, जिसमें बुलियन अलजेब्रा को डिस्कस किया है। It's actually very important topic. Second है लॉजिक गेट्स, लगभग 16 वीडियोस में इसको कवर किया है। This topic is actually very important क्योंकि ये वो टॉपिक है जो पूरे सब्जेक्ट में यूज होगा। दूसरा, इस टॉपिक पर डायरेक्ट क्वेश्चन भी फ्रेम हो सकते हैं और होते भी हैं। ओके, और उसके बाद है number systems and data representation.
फिर आता है आपका दिग्गज टॉपिक कॉम्बिनेशनल सर्किट। सो काफ़ी बड़ा टॉपिक है, 23 वीडियोस में इसको डिस्कस किया गया है और इसमें स्पेशली मल्टीप्लेक्सर जो टॉपिक है वो वेरी इंपॉर्टेंट है और उसको मैंने बहुत ही प्रॉपर वे में वहाँ पर डिस्कस किया है। तो एक बार आप स्टार्ट करें इसको प्रिपेयर करना, फिर आप रियलाइज़ करेंगे किस तरीके से पूरा सब्जेक्ट की जर्नी यहाँ पर कंप्लीट की गई है। फिर आता है हमारा सीक्वेंस सर्किट। इसके अंदर जो काउंटर सेक्शन है that counter is actually very important और मैंने कोशिश की है कि काउंटर, जिनको मान लीजिए पहले शब्द ही आपने काउंटर पहली बार सुना है, डिजिटल सर्किट्स में कोई चीज़ होती है काउंटर, वो लोग भी अगर इस सेशन को अटेंड करना शुरू करें तो उनको भी अच्छे तरीके से समझ में आएगा। और जितना लेवल GATE एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से रिक्वायर्ड है उसको मैंने बहुत ही अच्छे तरीके से कोशिश की है कि आप तक वो पहुंचे। और साथ में आपको GATE के प्रीवियस क्वेश्चंस भी मैंने वहाँ पर सॉल्व कराए हैं, तो हमें रिसेंट ईयर्स में किस तरह की क्वेश्चंस फ्रेम हो रहे हैं या GATE में क्वेश्चंस को आंसर करने के लिए हमें क्या अप्रोच रखनी चाहिए, किस तरीके से हमें क्वेश्चन को समझना चाहिए, या हमारी देखिए हम जब प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं तो हमें एक आइडिया लगता है कि किस तरीके की अप्रोच हमको डेवलप करनी पड़ेगी टू आंसर द क्वेश्चंस। एक होता है कि जस्ट कंटेंट को पढ़ लेना और कॉन्सेप्ट को समझ लेना, लेकिन जब आपको क्वेश्चंस का आइडिया नहीं होगा किस तरह के क्वेश्चन आ रहे हैं तो एग्जाम में आप थोड़ा सा पजल हो सकते हैं। लेकिन जब आप सब्जेक्ट को पढ़ने के साथ साथ प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चन भी सॉल्व करते हैं तो आपको ये समझ में आता है कि हमें क्या अप्रोच रखनी है और किस तरीके के क्वेश्चंस इस सब्जेक्ट में पूछे जाते हैं। तो हमेशा मैंने इस पूरे सब्जेक्ट में आप देखें तो जिस टॉपिक को कंप्लीट किया है पहले उसके प्रीवियस ईयर्स कराएं तो आपको एक अंदाजा लगेगा हमने जो थ्योरी पढ़ ली उसके बाद कैसे क्वेश्चंस इसमें फ्रेम हो रहे हैं। तो जितने भी अच्छे क्वेश्चंस हैं, चाहे वो EC से हो, चाहे IN से हो, चाहे डबल ई से हो, इवन कंप्यूटर साइंस से भी हो, तो उन सभी क्वेश्चंस को मैंने कोशिश की है कि वो लेक्चर्स में आ जाएं। तो कम से कम अगर मान लीजिए अनफॉर्चुनेटली आप प्रीवियस ईयर्स सॉल्व नहीं भी कर पा रहे हैं और बिलीव मी अगर आपने लेक्चर सही से अटेंड किए हैं तो आपके most of the previous years questions में जितने भी अच्छे क्वेश्चंस हैं वो सब कवर हो ही चुके हैं इनडायरेक्टली। आप इस बात को रियलाइज करेंगे अगर आप कोई एक चैप्टर पढ़ लीजिएगा फिर उसके प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चंस देखना तो आपको बहुत सारे क्वेश्चंस ऐसे लगेंगे जो ऑलरेडी समझ में आ चुके हैं। सो, उसके बाद है एडीसी डीएसी, फिर आते हैं स्पेशल टॉपिक्स ब्रांच वाइज जिनकी इंपॉर्टेंस है, लॉजिक फैमिली हो गया, बेसिक्स ऑफ मेमोरी हो गया, या कुछ मिसलेनियस टॉपिक्स की हम बात करें, ये सब। तो सभी टॉपिक्स जैसे एडीसी डीएसी यहाँ तक का जो कंटेंट है वो कॉमन फॉर ऑल ब्रांचेस है, मतलब EC EE IN सभी को पढ़ना है। और उसके बाद के ये टॉपिक्स हैं, लॉजिक फैमिलीज हो गया या बेसिक्स ऑफ मेमोरी हो गया या मिसलेनियस टॉपिक्स हो गया, वो आप अपनी ब्रांच के सिलेबस के हिसाब से पढ़ेंगे। अच्छा, ये आपको पता कैसे लगेगा? लेक्चर जीरो वन आप देखिएगा, सबसे पहला लेक्चर जो है वहां से आपको पता चलेगा कि कौन-कौन सा टॉपिक आपके ब्रांच में है। वहां पर मैंने आपको कुछ नहीं करना, आपको सिर्फ क्लासेस अटेंड करनी है और पहली क्लास से आप अटेंड करेंगे तो आपको सब कुछ क्लियर रहेगा, क्या पढ़ना है, क्या नहीं पढ़ना है और क्या कैसे पढ़ना है। और एक एक करके आप सभी चैप्टर्स को कंप्लीट करते जाएं। और जिस चैप्टर को आप कंप्लीट कर लेते हैं, जैसे मान लीजिए आपने, अ, वेरी फर्स्ट चैप्टर से अपनी जर्नी स्टार्ट करी, मिनिमाइजेशन ऑफ लॉजिकल एक्सप्रेशन को आपने पढ़ा। सुनिएगा क्या तरीका होता है। आपने क्लासरूम अटेंड की तो क्लासरूम को ऐसे ही आप ऐसे बैठ के देखते रहते हैं, कई बार ऐसे वीडियो चल रहा है, बैठे हुए हैं कि बहुत बढ़िया पढ़ा रहे हैं सर। ऐसा आपको नहीं करना है, आपको प्रॉपर पेन पेपर यानी कि रजिस्टर रखना है और उसमें सब चीज़ों को लिखना है। देखिए, हालांकि पीडीएफ नोट्स अवेलेबल हैं एप्लीकेशन पर, आपके, अ, जो मोबाइल फ़ोन में आप एप्लीकेशन डाउनलोड करेंगे तो जब आप क्लासेस को अटेंड करेंगे तो साथ में पूरे लेक्चर्स की, क्योंकि स्मार्ट बोर्ड की रिकॉर्डिंग है, तो सभी लेक्चर्स की पीडीएफ फाइल्स अवेलेबल रहेंगी, क्लासरूम नोट्स जो हैं। बट मैं हमेशा रिकमेंड करता हूं कि आपके बनाए हुए नोट्स आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं। तो क्लास के साथ में ही आप नोट्स जो मैं वहाँ पर पढ़ा रहा हूँ क्लास में, जो सब भी बोर्ड पर लिखाया जा रहा है, जैसा भी लिखाया जा रहा है, आप उसको एज इट इज़ नोट करते रहें। ओके, तो आप सेल्फ मेड नोट्स बनाएं और उन सेल्फ मेड नोट्स का रेगुलर बेसिस पर रिवीजन करें। जैसे मान लीजिए मिनिमाइजेशन ऑफ लॉजिकल एक्सप्रेशन में है 11 वीडियोस, आपने प्लान किया है कि 2 वीडियोस इन अ डे आपको देखना है या 3 वीडियोस इन अ डे आपको देखना है, तो आपने 3-4 डेज जितने दिन का इसको प्लान किया है उतने दिन आप रूटीन से इस सब्जेक्ट को अटेंड करें। और जैसे ही जो वीडियो कंप्लीट होती है तो इमीडिएटली आफ्टर, जैसे 10 मिनट का आपने ब्रेक ले लिया, उसके बाद आप उस पूरे डिस्कशन को रिवाइज करें, फिर आप वीडियो नंबर 2 अटेंड करें, फिर आप वीडियो नंबर 2 में भी वही तरीका है, आप जो पढ़ लिया है उसको रिवाइज कर लें, फिर 3 अटेंड करें, ऐसे 4 5 6, इस तरीके से आप रिवीजन पर बहुत फोकस करें। जो आप अटेंड करते जा रहे हैं उसको आप एक रिवीजन मोड पर जरूर रखें। और जैसे ही आपका चैप्टर 1 कंप्लीट होता है उसके प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चन को भी आप सॉल्व करना न भूलें, स्पेशली जो आपकी ब्रांच है उसके प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चंस को आप आवश्यक रूप से सॉल्व करें। उसके बाद आप स्विच करें नेक्स्ट चैप्टर पर, और नेक्स्ट चैप्टर को अटेंड करने के दौरान थोड़ा बहुत 1-2 दिन के गैप के साथ इस जो पुराने चैप्टर जिसको आपने अटेंड कर लिया है ऑलरेडी उसके नोट्स को थोड़ा सा आप फेरते रहें, रिवीजन करते रहें। देखिए, रिवीजन करना बहुत ज़्यादा जरूरी है। तो इस तरीके से आप एक एक करके सिस्टमैटिक वे में नॉट ओनली डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स, किसी भी सब्जेक्ट को बहुत अच्छी तरीके से आप तैयार कर सकते हैं। ओके, सो ध्यान रखिएगा इन छोटी-छोटी बातों का। हाँ जी, एक इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट और है आपके लिए। ये आप जो वीडियोस मैं यहाँ पर दिखा रहा हूँ डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स, ये यहाँ पर है कंप्लीट कोर्स, यानी कि G-Centrick App अगर आप एक बार डाउनलोड करते हैं तो just by paying 349 rupees आप complete course along with the PDF notes सब कुछ आप एक्सेस कर पाएंगे, जिसमें कुछ टेस्ट पेपर्स भी आपको मिलेंगे। उससे पहले अगर आपको देखना है कि मान लीजिए आपको थोड़ा सा लग रहा है यार एक बार पता तो होना चाहिए कैसा पढ़ाया जा रहा है, कैसे चीज़ें कवर हो रही हैं, तो आपके लिए बहुत सारे डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स के वीडियोस यूट्यूब चैनल पर, G Centrick YouTube चैनल पर ऑलरेडी अवेलेबल हैं। जहां पर आप ये वीडियो देख रहे हैं वहीं पर डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स की प्लेलिस्ट अवेलेबल है। बिल्कुल इसी कोर्स की जिसकी मैं बात कर रहा हूँ उसी की प्लेलिस्ट अवेलेबल है। उस कंप्लीट प्लेलिस्ट को आप देखिएगा, मेरा फोटो वहाँ पर लगा होगा, ओके। तो उस प्लेलिस्ट पर आप जाइए और वहाँ पर जितने भी लेक्चर्स फ्री में अवेलेबल हैं, बहुत सारे लेक्चर्स अवेलेबल हैं। आपको एक कंप्लीट ऑब्जर्वेशन करने के हिसाब से, आपकी ट्यूनिंग देखने के हिसाब से कि आप मेरे पढ़ाई हुई चीज़ों को आप समझ पाते हैं, सहज हैं कि नहीं, इन सभी चीज़ों के लिए यूट्यूब चैनल पर आप आराम से सभी लेक्चर्स को अटेंड कर लें और उसके बाद आप कोर्स को ज्वाइन करें। मैं बिल्कुल नहीं बोलता कि आप बहुत कम प्राइस में है तो शुरुआत से आप ज्वाइन कर लें, बिल्कुल ना करें, ऐसा कोई ज़रूरत नहीं है। आप जाएं पहले यूट्यूब चैनल पर वीडियोस को देखें, इत्मीनान से तसल्ली कर लें, फिर आपको रियलाइज़ होता है कि हाँ ये इस, इस कोर्स पर साढ़े तीन सौ रुपये खर्च किए जा सकते हैं, तो आप बिल्कुल इसे परचेज कर सकते हैं। सो, uh, ये हो गई हमारी एप्लीकेशन से रिलेटेड बातें। अब थोड़ी सी बात इसमें हम कर लेते हैं, स्ट्रैटेजी आपकी क्या होना चाहिए इस सब्जेक्ट को प्रिपेयर करने की। What should be our strategy for preparation of the subject? So guys, सबसे पहले आप नोट्स को प्रिपेयर करें। अब नोट्स दो तरीके के हो सकते हैं आपके, एज यूजुअल। अगर आप सेल्फ प्रिपरेशन कर रहे हैं तो होंगे सेल्फ मेड नोट्स। आप सेल्फ प्रिपेयर कर रहे हैं तब भी आप नोट्स जरूर बनाइएगा, ऐसी गलती बिल्कुल मत कीजिएगा कि आप, होता है ना कि आपने लेक्चर्स कहीं से भी यूट्यूब से या जहीं जहाँ से भी आप पढ़ रहे हैं या बुक से आप पढ़ रहे हैं तो वहीं पर ऐसे उनको टिक कर लिया या यूट्यूब में ही वीडियोस को मार्क कर लिया कि ये वाला वीडियो है वो वाला वीडियो। आप इस तरीके से पढ़ते तो रहेंगे but at the right time, जैसे सपोज मानिए in the month of January, in the month of December, जब आपको सब्जेक्ट को रिवीजन करने की बारी आएगी, उस समय पर अगर आपके पास सब कुछ सिस्टमैटिक नहीं होगा तो जो रिवीजन आपका पंद्रह दिन में होगा वो पच्चीस दिन एक महीने में शिफ्ट हो जाएगा ऑटोमेटिकली, क्योंकि आपको वहाँ पर उन चीज़ों को ढूंढने में कलेक्टिवली आपको टाइम वेस्ट वहाँ पर करना पड़ेगा। और यही चीज़ हमने बहुत सारे सब्जेक्ट में कर डाली तो फिर इतना ज़्यादा कन्फ्यूजिंग हो जाएगा। एट द लास्ट आपको ना तो रिवीजन आप प्रॉपर कर पाएंगे, फिर एग्जाम में ऐसा होता है कि क्वेश्चन हमको देखा हुआ लगता है, जाना पहचाना सा लगता है, हम इसको कर सकते हैं अटैम्प्ट, बिल्कुल एनर्जेटिक वे में हम सोचते रहते हैं हो जाएगा हो जाएगा, हो जाना चाहिए हो जाना चाहिए, बट एट लास्ट या तो वो गलत हमसे हो जाता है या हम उसको अटैम्प्ट ही नहीं कर पाते। तो गाइज रिवीजन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और रिवीजन जहाँ तक मेरी समझ है नोट्स के बिना रिवीजन करना थोड़ा सा चैलेंजिंग है, इनफैक्ट बहुत ज़्यादा चैलेंजिंग है। तो आप जैसे भी आप नोट्स बना रहे हैं तो सेल्फ मेड नोट्स हैं या आपके जो क्लासरूम नोट्स हैं, अगर आप क्लासेस कहीं अटेंड कर रहे हैं तो क्लास नोट्स हैं। आप चाहें तो बहुत ही अफोर्डेबल फी स्ट्रक्चर के साथ जी सेंट्रिक पर डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स अवेलेबल है, तो दोस्तों आप वहाँ से भी क्लास नोट्स अपने प्रिपेयर कर सकते हैं। लेक्चर को अटेंड करें, बहुत सिस्टमेटिक नोट्स आप उसकी बनाएं। शुरुआत में हमें ज़रूर लगता है एक बहुत बड़े विद्वान के तौर पर कि नोट्स बनाने में हम टाइम ख़राब कर रहे हैं, ओके, लेकिन ऐसा नहीं है दोस्तों। जब आप लिखते हैं चीज़ों को तो उस समय भी कहीं ना कहीं आपकी वो मेमोरी में फिट हो रही होती है। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि आपने नोट्स बनाए तो उतनी देर में तो मैं चार पेज पढ़ लेता जितनी देर में मैंने दो पेज नोट्स लिखे, ऐसा नहीं है गाइस। अगर आप नोट्स लिख रहे हैं तो एट दैट सेम टाइम आपका थोड़ा सा और कंसंट्रेशन बना हुआ है। हमेशा आप देखना, आप कोई भी किताब पढ़ रहे हो, पढ़ते समय आप कुछ सेकंड थॉट में चल सकते हैं, ऐसा होता है। मान लीजिए कुछ सोचते सोचते हम पढ़ रहे हैं, लेकिन आप जब लिखने बैठते हैं तो आप सोचते सोचते नहीं लिख सकते। आपको जो लिख रहे हैं आपको उसको फोकस्ड होना पड़ेगा, तभी आप लिख पाएंगे। आप कोशिश करके देखना ये चीज़, कभी कभी कुछ सोचते सोचते आप दूसरी चीज़ को नहीं लिख सकते। जब आप लिखेंगे तो आपको पेन पेपर पर ध्यान देना पड़ेगा कहाँ जा रहा है पेन। लेकिन जब आप पढ़ते हैं तो आप हो सकता है कि सेकंड थॉट के साथ वहाँ पर चल रहे हो, दिमाग में कुछ और चल रहा है बैकग्राउंड में और सामने किताब से कुछ आप पढ़ रहे हैं। तो इसलिए लिखना बहुत ज़रूरी भी है। इसके लिए मैं बोलता हूँ आपको सेल्फ मेड नोट्स या आपके जो क्लासरूम नोट्स हैं उनको आप सबसे पहली प्रायोरिटी दें अपनी तैयारी में। दूसरा, हमने नोट्स प्रिपेयर कर लिए, बहुत बढ़िया। अब हमें दूसरे स्टेप पर क्या करना है? ऑब्वियस है, नोट्स का रिवीजन करना है, बिल्कुल सही बात है। फिर हमें सॉल्व करना है गेट के previous year question, GATE previous years, okay. अच्छा, गेट प्रीवियस ईयर्स में सबसे पहले आपको करना है आपकी ओन ब्रांच, खुद की आपकी जो ब्रांच है, ओन ब्रांच। फिर जो दूसरी ब्रांचेस हैं, लाइक इस सब्जेक्ट की हम बात कर रहे हैं डिजिटल की, तो इसमें चार ब्रांचेस में ये कॉमन है, E C plus E E plus I N plus C S. तो आपको पहला काम क्या करना है, आपकी अपनी ब्रांच के प्रीवियस ईयर सॉल्व करने हैं, फिर आपको सॉल्व करने हैं बची हुई तीन ब्रांचेस की। अगर आपकी ई सी है तो आपकी तीन ब्रांचेस I N, E E और सी एस बच गई, उनके क्वेश्चन सॉल्व करेंगे आप। आजकल चैप्टर वाइज बुक्स अवेलेबल हैं, तो जो चैप्टर आपने पढ़ लिया है नोट से, उस चैप्टर का एक बार क्विक रिवीजन करें और फिर उसके उसी चैप्टर के अपने ब्रांच के प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चंस को सॉल्व करें। फिर आप नेक्स्ट चैप्टर पढ़ें, फिर नेक्स्ट चैप्टर के प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चन सॉल्व कर लें अपने ब्रांच के, फिर नेक्स्ट नेक्स्ट नेक्स्ट, इस तरीके से एक रिवीजन अपने प्रीवियस ईयर्स ब्रांच के क्वेश्चंस के साथ करें। दूसरा रिवीजन करते समय आप किसी दूसरी ब्रांच इलेक्ट्रिकल या हो सकता है तो दो ब्रांच एक साथ इलेक्ट्रिकल और आईएन के प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चन को सॉल्व करें, क्योंकि जब आप दूसरा रिवीजन कर रहे होंगे सब्जेक्ट का तो ऑब्वियस है कि आपका थोड़ा सा रिवीजन का टाइम कम हो जाएगा नेचुरली यार, आपने एक बार सब्जेक्ट को पढ़ लिया, प्रिपेयर कर लिया, तो ऑब्वियस है कि उसमें आपको जो समय लगता था अंडरस्टैंडिंग में वो कम हो जाएगा और बहुत सारी चीज़ें ऐसी होंगी जो बहुत फ्रिक्वेंट आपके दिमाग में हो जाएंगी, तो उनमें समय कम से कम लगना शुरू हो जाएगा। तो इस तरीके से आप आगे बढ़ेंगे। ये दूसरा स्टेप हो गया। गाइस, तीसरा स्टेप आता है आपका, तीसरा स्टेप आता है, अगर आप चाहें तो EAC engineering service examination के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हैं, या फिर आपको जो एक्चुअल स्टेप है ऑनलाइन टेस्ट, ऑनलाइन टेस्ट में अपीयर होना शुरू करना, online test. Okay, GATE exam, online exam, ये सेगमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है। ये दो हिस्से हैं आपकी तैयारी के, प्रिपरेशन, और ये है आपका testing. What you have prepared, आपकी तैयारी हुई कैसी है, एग्जाम में आपका टेम्परामेंट कैसा रहता है, क्या आपका टाइम मैनेजमेंट अच्छा है या नहीं है, इन सभी सवालों के जवाब आपको ऑनलाइन टेस्ट दे सकते हैं। देखिए, हर एक, हर एक इंडिविजुअल की जो अंडरस्टैंडिंग का तरीका है वो बिल्कुल अलग होता है, समझने का तरीका अलग होता है, उसको प्रोसीड करने का तरीका अलग होता है, रिस्पॉन्ड करने का तरीका अलग होता है। तो गाइज, किसी दूसरे के ऑनलाइन टेस्ट्स का एक्सपीरियंस आपके किसी काम का नहीं है। जैसे मान लीजिए मैंने कभी ऑनलाइन टेस्ट दिए होंगे तो मैं आपको अपना एक्सपीरियंस बताऊं कि ऑनलाइन टेस्ट में ये गलतियां होती हैं, इस तरीके से मुझे करना चाहिए या किसी को भी करना चाहिए, वो सब टेम्परेरी है। आप खुद से जो सीखेंगे, आप जब खुद ऑनलाइन टेस्ट देंगे तो जो आपकी गलतियां होंगी वो आप ही उनको सुधार सकते हैं। किसी और की बनाई हुई योजना, स्ट्रैटेजी ऑनलाइन टेस्ट में पर्टिकुलरली आपके बहुत ज़्यादा काम की नहीं होती है, चाहे वो टॉपर की ही क्यों ना हो। ओके, तो आपको ऑनलाइन टेस्ट देने चाहिए। देखिए, शुरुआत जब हम करते हैं ऑनलाइन टेस्ट देने की तो ज़्यादातर केसेस में क्या होता है, बहुत कम नंबर आ जाते हैं। 25 में से 2 नंबर आ गए, हम सोच के बैठते 25 में से 22 आएंगे, थोड़ा बिगड़ जाएगा तो 20 आएंगे, नहीं तो 18 तो आ ही जाएंगे। अब आगे 2 नंबर, हो सकता है 1.5 आ गया, कईयों का नेगेटिव आ जाते हैं माइनस दो। ओके, तो वहां से मोरल डाउन हो गया। फिर हम करते हैं मल्टीप्लाई, 25 में से 2, 50 में से 4, 100 में से 8, कट ऑफ तो 22-25 नंबर जाता है। मैं तो उस स्थिति में आ गया कि किसी को नंबर भी नहीं बताने हैं कितने आए गेट में। ओके, लेकिन, लेकिन my dear, GATE examination अलग है, ऑनलाइन टेस्ट अलग है। ये आपकी क्या है, टेस्टिंग है। जब टेस्टिंग होगी तभी तो आप वापस से जाएंगे, वो पढ़ते हैं ना क्लोज लूप कंट्रोल सिस्टम। तो यहां पर जब आपकी टेस्टिंग होगी कि कहीं ना कहीं गड़बड़ हो रही है, तो आप फिर से नोट्स को रिवाइज करेंगे, आप सही से गेट के प्रीवियस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे, तो वापस से आप फिर से ऑनलाइन टेस्ट अपीयर करेंगे, तो अब आप बेहतर फील करेंगे और आपका स्कोर भी बूस्ट होगा। तो जिस दिन आपका पेपर होगा उस दिन आपकी इतनी बार टेस्टिंग हो चुकी होगी कॉन्सेप्ट्स की, आपकी गलतियों की, आपकी सिली मिस्टेक्स की, कि आपकी गेट एग्जाम, एग्जाम में वो इतनी मिनिमाइज हो जाएंगी और आपका परफॉर्मेंस अपने आप इंप्रूव हो जाएगा। ओके, इन सब के बाद कुछ थोड़ा बहुत अगर आपको जरूरत पड़ती है तो आप रेफरेंस बुक्स पर जा सकते हैं। Okay, so reference books particularly अगर मैं इसकी बात करूं तो एम डॉट मॉरिस मोनो सबसे पॉपुलर बुक है। हालांकि इसकी GATE एग्जामिनेशन बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, EE,EC वगैरह के प्रिपरेशन के लिए इसकी इंपॉर्टेंस होती है। बाकी जिनको थोड़ा बहुत अगर और रीडिंग करनी है, अंडरस्टैंडिंग को इम्प्रूव करना है, तो इस बुक को आप रेफर कर सकते हैं। ये आपका लास्ट स्टेप है प्रिपरेशन का। अगर आप सही तरीके से, बिलीव मी, सही तरीके से notes, GATE previous years and online test, इन तीन चीज़ों पर कमांड करते हैं तो नॉट ओनली डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स, कोई भी सब्जेक्ट आपका हो, बहुत स्ट्रांग आप उसे बना सकते हैं। ओके, तो मैंने यहाँ पर, अ, दोस्तों आज के इस सेशन में कोशिश की है कि आप कि किस तरह से किन किन टॉपिक्स को आप अच्छी तरीके से प्रिपेयर करें और डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स की क्या इंपॉर्टेंस है और इसे किस तरह से आपको तैयार करना चाहिए। So, uh, thank you so much for watching this entire session.